दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके स्मार्टफोन की होम स्क्रीन पर यहाँ पे क्लॉक गायब हो गई है, यानी कि आपको यहाँ पे टाइम वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है, ना तो आप यहाँ पे डेट एंड टाइम देख पा रहे हैं, ना ही वेदर रिपोर्ट देख पा रहे हैं। तो अगर आपके फ़ोन में से भी इस तरह से आपकी क्लॉक यहाँ पे हाइड हो चुकी है, उसको दोबारा किस तरह से आप यहाँ पे वापस ला सकते हैं अपनी होम स्क्रीन पर, उसी का प्रोसेस आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ।
तो
तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि अपनी होम स्क्रीन पर किस तरह से क्लॉक को एड किया जाता है, तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों
तो अपने होम स्क्रीन पर क्लॉथ और वेदर रिपोर्ट को एनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा कि यहाँ पर आपका जो ब्लैंक स्पॉट रहता है, यानी कि जहाँ पर एप्लीकेशन नहीं है, अपनी स्क्रीन पर ऐसी जगह पर आपको यहाँ पे यानी कि ब्लैंक जगह पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और नीचे की साइड आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि सेटिंग, इसके अलावा विजेट और इसके अलावा वॉलपेपर। तो आपको जो विजेट का ऑप्शन है आपको विजेट पे चले जाना है। विजेट पे जाएंगे तो ऊपर की साइड आपको कुछ यहाँ पे टूल देखने को मिलते हैं और इसके जस्ट नीचे आपको यहाँ पे क्लॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको क्लॉक के कई तरह के वर्जन आपको देखने को मिलते हैं। इनमें से जिस तरह की भी क्लॉक आप सेट करना चाहते हैं उसको आप सेट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं चलिए फर्स्ट वाले को ले लेता हूँ क्योंकि मैं इसी को सेट रखता हूँ, मुझे यही अच्छी लगती है। तो इसको यहाँ से इस तरह से आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पर अपनी होम स्क्रीन पर आकर इसको छोड़ देना है। तो लीजिए दोस्तों हमारी होम स्क्रीन पर हमारी क्लॉक वापस आ चुकी है और यहाँ पर आप डेट एंड टाइम भी देख पा रहे हो।
के अलावा
यहाँ पर राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं कि आपको वेदर रिपोर्ट भी देखने को मिल रही है। तो इसी तरह से दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल की होम स्क्रीन से आपकी क्लॉक यहाँ से हाइड हो चुकी है, फिर से इस तरह से आप एनेबल कर सकते हैं।
तो उसको।
तो दोस्तों अगर आपको इसकी छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सब वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।